तो ज्वाद प्रक्रसक्स आए असलाम अलेजू मेपर्ड उम्मीद आप सब क्या दियत से होंगे आज मैं बनाने लगी हूँ जिंगर बर्गर इसके लिए मैंने थाई पीस लिए है चिकन के 250 ग्राम थाई पीस आपके थिन होने चाहिए गार्लिक पेस्ट 1 टीस्पून नमा 1 टीस्पून अगर आपके पास सिर्का नहीं है तो आप लेमन यू सेट कर लें चिकन की मैरिनेशन स्टार्ट करते है रेट चिली पाउडर डालतेंगे ब्लैक पेपर पाउडर सफेज बिच पाउडर नमा विनिगर लेसल पेस्ट अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसको मैं अच्छे से मिक्स कर लिया है आप इसको मैं मैरिनेशन के लिए ओवर नाइट के लिए रख दूँगी अगर आपने जल्दी बनाने हैं तो आप आदा गंटा या वानावर के लिए मिनिमम रख दें पुटिंग की इंग्रीडेंट्स नोट कर लें अगर आपके पास गालिक पाउडर नहीं है अवेलेब्ल या आपके पास चिकन पाउडर अवेलेबल नहीं है तो आप सिर्फ मैदे में भी आप क्राउम्स बना सकते हैं मिक्स कर ले थाई पीस लेके कोटिंग करेंगे इसको आपना प्रेस करने अग्स यह बड़ा इंपॉर्टन स्टेप है इसमें आपके क्रम्ज बनते हैं एक्सेस को डस्ट कर देंगे और चंद सेकंड के लिए पानी में डाल देंगे आठ से दस सेकंड के लिए मैंने इसको डिप किया है अम इसको निकाल लूँगी और सेम प्रोसेस रिपीट करूँगी हलके हलके आतों से अब आप करें सेकंड स्टेप में पानी आप रून टेंपरेचर पे लें जिसमें आपने डिप करना था पहले स्टेप में इस तरह में बाकी पीस भी बना लूँगी यह देखें हमारे कितने अच्छे क्रम्स बनें मीडियम फ्लेम पे मैंने वाइल गरम किया है आपने हाए पे गरम नहीं करना अब मैंने लो फ्लेम कर दिया है और मैं थाए पीस अपना फ्राइ करना हूँ बिल्कुल लो फ्लेम पे डीप फ्राइ करना है साथ से 8 मिन के लिए अगर आप मेरे चैनल पर नहीं है तो प्लीज सब्सक्राइब करें और वेल आकन को प्रेस करना न भूलिएगा ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता दे एक साइड का गोल्ड बन को हलका हलका गरम कर लेंगे सबसे पहले बेस पे बर्गर की मियॉनीज लगा देंगे थोड़ा सा आइसपर्ट डाल लेंगे जिंगर पीस डाल देंगे चिली गार्लिक सॉस या कैचप आपके पास अवेलेबल हो तो आप वो डालने तो आपके पत्ते डालने तो आपके पास